हमारे यूट्यूब चैनल फिल्म और टीविया पर आपका स्वागत है वो पुरानी यादे इस एपिसोड में हम देखेंगे टेलिविजन शोड चमतकार के बारे में तो चरिए शुरू करते हैं आज का एपिसोड चमतकार एक कॉमेडी शोड था जो की सोनी अंटेटेन्मेंट टेलिविजन पर 1995 में शुरू हुआ था और इसका आखरी एपिसोड 1997 में टेलिकास्ट हुआ था इस शोड के 160 एपिसोड बने थे और हर एपिसोड 20 से 21 मिनिट का होता था इस शोड को पार्थो घोश ने प्रिड्यूस किया था बॉलिवर्ड और थियेटर के मशहूर अक्टर फारुक शेक इस सीरियल में लीड रोल में थे और इसके सक्सेस्फुल होने का मेंन क्रेडिट भी उन्ही को जाता है इनके साथ साथ फिल्मी दुनिया के बड़े ही फेमस कमेडियन रजाक खान ने भी इस शोड में अभिनाय किया था ये शोड सोनी चैनल के प्राइम टाइम शोड में से एक था जिसने की अपने युनीक कमेडी और कंसेप्ट के चलते खुब पॉपलारिटी बटोरी इस शोड की कहानी प्रीम कुमार चोबे की लाइफ के इर्द के घूमती थी प्रीम के अंदर एक अनोखी खुबी थी वो काफी दूर की बाते भी सुन लेते थे जो की एक आम इंसान नहीं सुन पाता उनकी इस खुबी के कारण वो हर दिन किसी ना किसी मुसीबत में पढ़ जाते थे लेकिन कभी-कभी वो अपनी इस खुबी से अच्छे काम भी करते थे जैसे की पुलिस की हेल्प करना और चोरों को पकड़वाना जैसे जैसे शो आगे बढ़ता है उनकी एक और खुबी सामने आती है और वो होती है दूसरों का दिमाग पढ़ लेना जिससे वो जान जाते थे कि सामने वाला उनके बारे में क्या सोच रहा है और उनकी इस खुबी ने इस शो को और मज़दार बना दिया था अब बात करते हैं इस शो की में कास्ट की प्रेम कुमार चुबी के रोल में थे फारुक शेक प्रेम की पत्नी आशा लता के रोल में थी महा स्वेता रोई बाद में उनकी पत्नी का रोल किया था नंदिता पूरी ने प्रेम के असिस्टेंट मकोडी के रोल में थे रजाक खान प्रेम के बोस के रोल में थे मुस्थाक खान और उनके बोस की बीवी का रोल प्ले किया था हिमानी शेवपुरी ने पुलिस कमिशनर के रोल में थे अमिद दिवेतिया विजे के रोल में थे विजे गोखले इस शो के सभी 160 एपिसोड सोनी के सोने लिव ब्लाटफॉर्म पर अवेलिबल हैं जिन्हें आप जब चाहें देख सकते हैं तो कैसा लगा आपको वो पुरानी यादे सीरीज का ये एपिसोड और आप अगले एपिसोड में कौन से शो की यादें ताजा करना चाहते हैं हमें कमेंट सेक्षिन में जरूर बताएं फिल्म्स और टीवी की दुनिया से जुड़े और विडियोस देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल फिल्म और टीवीया को सब्सक्राइब जरूर करें